न सूजी, न आटा, न मैदा, न ही पोहा। आज बना के तैयार करेंगे मिनटों में झटपट से सुबह के हल्का फुल्का नाश्ता, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं और चाहे तो शाम के डिनर में भी बना सकते हैं। आज की ये मज़ेदार recipe को हम बनाएँगे मसूर की दाल से। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर के तैयार होने वाला है। तो हेलो दोस्तों, अगर आपको मेरी recipe में ज़रा भी कुछ पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आधा कप मैंने मसूर की दाल ली है। इसे अच्छे से धोने के बाद इसमें पानी डाल देंगे और दो चम्मच इसमें डाल देंगे हम चने की दाल। आप पूरी तरीके से मसूर की दाल से बना सकते हैं इसे, चाहे तो थोड़ा सा मूंग दाल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप ये नाश्ता शाम को बना रहे हैं तो दो घंटे पहले इसे भिगो करके रख दीजिए और अगर आप इसे सुबह बनाना चाहते हैं तो रात को ही भिगो करके ये प्रोसेस कर लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, मसूर की दाल बढ़िया से भीग चुकी है, पानी निकाल देंगे, इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें डालेंगे हरी मिर्ची स्वाद के अनुसार, सात से आठ कली लहसुन की छोटी छोटी है, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और एक चौथाई कप पानी डाल करके इसे पहले पीस लेंगे। अब हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बन करके तैयार हो, इसलिए इसमें हम डालेंगे सूजी। आप पूरी तरीके से सूजी को स्किप कर सकते हैं, बस मैंने इसमें थोड़ी सी सॉफ्टनेस के लिए ऐड किया है, जब हम इसे खाएं तो गले में फंसे नहीं, इस वजह से। तो इसे हम थोड़ा सा पानी डाल करके और पीस लेंगे और यहाँ पे मैंने इसे बढ़िया से पीस लिया है। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच जितना हल्दी ऐड करेंगे, आधा चम्मच ही डालेंगे यहाँ पे हम ज़ीरा पाउडर। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं जाएंगे, बस इन तीनों मसालों को हमें इसमें अच्छे से मिला लेना है, क्योंकि सूजी हमने इसमें इस्तेमाल किया है तो सूजी को थोड़ा सा रेस्ट चाहिए। तो तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। चलते हैं बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इस तरीके के ढक्कन का इस्तेमाल किया है। आपके पास इस तरीके की कोई गहरी प्लेट हो या फिर केक टिन हो, आप उसमें भी बना सकते हैं। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं केक टिन नहीं हो तो हम किस तरीके के बर्तन में बना सकते हैं, तो इस तरीके के गहरे बर्तन में आप बना सकते हैं। कोई भी टिफ़िन का ढक्कन आप ले सकते हैं, उसमें बना सकते हैं, या फिर गहरे प्लेट में भी आप बना सकते हैं। बहुत ही आराम से बन जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। अब यहाँ पे सूजी भी बढ़िया से रेस्ट हो गया है। अब हम इसे फ्लफ़ी बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा पाउच इनो का। तो मैं यहाँ पे पूरा नहीं ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी बनाना है तो आप पूरा ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा कम बनाऊंगी, इस वजह से मैंने यहाँ पे आधे पाउच को इस्तेमाल किया है। और इसे एक्टिवेट करने के लिए इसके ऊपर हम आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे और इसे अच्छे से जेंटली मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं मिक्स करना है, हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे और ये देखेंगे आप थोड़ी देर में ये थोड़े से फ्लफ़ी हो जाएंगे। तो ये देखिए बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो चलिए अब ट्रांसफ़र कर लेते हैं जो प्लेट में हमने ग्रीस करके रखा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको याद दिलाना चाहूँगी, अगर आज की recipe आपको थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो, और मुझे फेसबुक पेज पे भी ज़रूर फॉलो करिएगा।
तो यहाँ पे मैंने क्या किया कि थोड़ा सा इसमें लाल मिर्चों का पाउडर स्प्रिंकल कर दिया, धनिया पत्ती, जिसे ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगे। अब यहाँ पे पानी उबलने के लिए मैंने रख दिया था और इसे मैंने सिर्फ 10 मिनट के लिए स्टीम किया है हाई फ्लेम पे। और आप देखेंगे कि 10 मिनट में ही बहुत ही अच्छे से ये हमारा जो dhokla है वो बन करके तैयार हो गया है। तो आप इस बैटर से इडली भी बना सकते हैं। आप इस बैटर से चाहे तो इसमें सब्जियां ढेर सारी डाल करके हांडवों के तरह भी बना सकते हैं, जैसे कि हांडवो बनाया जाता है। तो इस तरीके से एक बैटर से हम कई तरीके का वेरिएशन करके बना सकते हैं, जिससे बच्चों को खाने में भी पसंद आएगा और हमें टेंशन भी नहीं होगी कि बच्चों को प्रोटीन और मिनरल्स नहीं मिल रहे हैं। तो ये प्रोटीन से भरपूर हमारा ये मज़ेदार सा आप देख सकते हैं, बहुत ही स्पॉन्जी जालीदार नाश्ता बन करके तैयार है। इसके साथ खाने के लिए चलिए बनाते हैं एक मज़ेदार सी चटनी। तो चटनी के लिए ढेर सारा धनिया लेंगे, एक हरी मिर्ची लेंगे, दो तीन लहसुन की कली लेंगे और जो हमने dhokla तैयार किया था उसमें से दो तीन पीस ले लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इतनी मज़ेदार चटपटी सी चटनी बन करके तैयार होती है ना, बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दो तीन चम्मच मैंने यहाँ पे दही ऐड किया है, साथ ही ऐड कर देंगे एक चम्मच जितना ज़ीरा पाउडर, आप साबुत ज़ीरा भी ऐड कर सकते हैं। नमक स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे, याद रहे हमने ढोकले में भी नमक ऐड किया है तो हमें कम ही नमक का इस्तेमाल करना है। और बस थोड़ा सा पानी डाल करके नींबू निचोड़ करके इसे हमें पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं चटनी का कलर कितना बढ़िया आया है। इसी तरीके से मिलता है ये ढोकले के साथ जो चटनी तैयार हम करते हैं। तो ये चटनी के कलर सेम टू सेम ऐसे ही बना रहेगा, आप जितनी देर भी इसे रख लीजिए। चलिए अब इसे हम तड़का लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा वेरिएशन किया है तड़के में, तो ज़रूर आप इस तड़के को ट्राई करिएगा, बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो यहाँ पे मैंने तेल को गरम कर लिया था, उसमें डाला है सरसों, साथ ही डालेंगे हम यहाँ पे एक चम्मच जितना चना दाल, थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्ची, करी पत्ता, अच्छे से क्रैकल होने देंगे। और इसके बाद इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने इस तरीके से बारीक बारीक पतले लच्छों में कट कर लिया है। और इसके बाद यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीब सफ़ेद वाला तिल भी ऐड किया है। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर बन करके तैयार होता है। आप एक बार इस तरीके से तड़का लगा करके तो देखिएगा, आप इसका जो dhokla है ना वो चार चांद लग जाएगा। जब मैंने इसे पहली बार ट्राई किया था ना तो घर में सभी को इतना पसंद आया कि मैं जब भी dhokla बनाती हूँ ना तो बस सेम इसी तड़के से बनाती हूँ। अब क्या करेंगे, जो हमने dhokla तैयार किया उसे हमें इसके अंदर डाल देना है और बस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और यहाँ पे हमें बस हल्के हाथों से इसे मिला लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे वरना ये टूट जाएंगे, बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार होंगे हुए हैं। तो ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा dhokla बन करके तैयार है बिल्कुल मिनटों में। तो देखा आपने कितनी हेल्दी तरीके से हमने ये ढोकले को तैयार किया है और यकीन मानिए ये एकदम गले में नहीं फंसेगा, बिल्कुल भी सूखा सूखा नहीं लगेगा। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर मुझे फीडबैक दीजिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ कल एक और मज़ेदार और सिंपल रेसिपी के साथ। Till then take care and bye.